एक बहू को घूमने से फुर्सत नहीं है मतलब रंजना, और एक बहू को पार्लर से फुर्सत नहीं है मतलब Manisha. मतलब दिवाली दिवाली की डीप क्लीनिंग घर में चल रही है, लेकिन एक सास मतलब इस एज में आके, है ना, मैं बात कर रही हूँ Apsara_Mom की, तो मैंने उनके कुछ वीडियोस देखे, हालाँकि मैं रेगुलर फॉलो अप नहीं करती हूँ, लेकिन बड़ा दुख हुआ किस तरीके से वो आ, घर की सफाई कर रही है। और मेरे ख्याल से इस टाइम दिवाली की सभी लोग अपने घर में डीप क्लीनिंग कर रहे हैं, लेकिन दो दो बहुएं होने के मतलब दो दो बहुएं हैं, चलिए एक रंजना बाहर है, अभी Manisha है, लेकिन आंटी जी खुद लगी हुई हैं, किसी से सफाई करवा रही हैं, पर वो जो पंखे वगैरह है साफ करवा रहे हैं। और जो इनके खुद के व्यूअर्स हैं, सब्सक्राइबर्स भी हैं, वो भी कह रहे हैं कि पूरे यूट्यूब पे जो सबसे बेकार जो बहुएं हैं ना, वो आपकी दोनों बहुएं हैं। खैर मैं बात करूंगी आज इनके वीडियोस की, और उधर मैंने जो प्रिंस और रंजना उनका वीडियो भी देखा है, कमेंट्स ऑफ आ रहे हैं हर वीडियो में। ऑफ कोर्स कंट्रोवर्सी हुई थी उसके बाद से, क्योंकि लोगों का इतना बैकलैश मिल रहा है, इतनी नेगेटिविटी मिल रही है, तो कहाँ से कमेंट्स ऑन रखे जाएंगे। So friends, welcome to my channel, it's me Swati. कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग मज़े में होंगे, बढ़िया होंगे। और मैं हमेशा से कोशिश करती हूँ अपने चैनल के थ्रू जो मुझे जहाँ गलत लगता है मैं उसको गलत बोलती हूँ। आज मैंने Apsara_Mom, देखिए बहुत एक्टिव लेडी हैं, ठीक है, घर को संभाला है, बच्चे हैं। हालांकि मैं मानती हूँ कि कुछ चीज़ें इनके थ्रू भी गलत होती हैं, जो मैं हमेशा से कहती हूँ, चाहे टॉन्टबाजी करना। और जब आप एक सासू माँ हो, ठीक है, आपको अपनी दोनों बहुओं को इक्वल रखना चाहिए हमेशा से, ठीक है। आ, थोड़े दिन पहले रंजना, है ना, रंजना के लिए लोग भी लिखते थे रंजना डिप्रेशन में आई। हालांकि बाद में मैंने फिर प्रिंस का जब देखा था तो मुझे लगा कि वो सब सिर्फ नाटक किया गया था, क्या रंजना वाकई डिप्रेशन में थी? तो ऐसा नहीं था। बाकी जो इस तरह के झूठ बोले गए, चैनल हैक हुआ, चैनल भी वापस आ गया। तो इस चीज़ से मैं एतराज़ था मुझे प्रिंस और रंजना से, ठीक है, क्योंकि मैं खुद उस टाइम पे रंजना को सपोर्ट कर रही थी। अब मैं उस टाइम पे मैंने ये भी बोला था कि आंटी जी को कोशिश करनी चाहिए अपने घर में दोनों बेटों को और दोनों जो बहुएं हैं उनको उनको इक्वालिटी रखें, ठीक है, इक्वल रखें। लेकिन आज मैंने जब इनकी वीडियोस देखी, देखिए मैं यहाँ पे अकॉर्डिंग टू वीडियोस ही रिएक्शन देती हूँ, और जो चीज़ मुझे गलत लगती है, क्योंकि मेरे पास चैनल है और एक सभ्य भाषा का प्रयोग करते हुए मैं अपनी कोशिश करती हूँ अपनी जो ओपिनियन है यहाँ पे एक्सप्रेस करूँ। तो एक नहीं, मैंने दो तीन वीडियोस देखे। आप देखिए जॉइंट फैमिली है, जब सब लोग साथ में मिलके रहते हैं, मैं मानती हूँ यूट्यूबर्स हैं, उनके बहुत सारे कोलैबोरेशंस भी आते हैं, प्रमोशनल वीडियोस भी करनी होती हैं, लेकिन सचिन Manisha, ऑल्दो Manisha यहाँ पे है, इनके घर पे ही है, अपने घर पे मतलब अपने ससुराल में ही है, रंजना और प्रिंस इस टाइम नहीं है, तो घर की सफाई में Manisha का कंट्रीब्यूशन नहीं दिख रहा है।
और एक नहीं, कितने व्यूअर्स ने बोला है कि आपकी बहुएँ आपकी बहुएँ होने का कोई फ़ायदा ही नहीं है, आंटी जी अकेले लगी हुई हैं। लेकिन मेरा यहाँ पे क्वेश्चन है कि जब आप रंजना को बोल सकते हो, आप Manisha को क्यों नहीं बोल पा रहे हो? आप Manisha से क्यों नहीं बोल रहे हो कि आप भी मेरी सफाई में हेल्प करो? हालांकि पूजा कर रही थी मंदिर में, उन्होंने बोला था कुछ दिया वगैरह जलाने के लिए काला सूट पहन के। अब देखिए इस काले सूट पे भी लोग, कुछ लोगों ने सवाल उठाए थे, लेकिन जहां तक मेरी नॉलेज में है कभी भी पूजा काला कपड़ा पहन के नहीं की जाती है। और आंटी जी ने इस चीज़ को पता नहीं क्यों मना किया, मतलब उसको बोला नहीं। और मुझे लगता है कि आप बड़े हो, अगर आपको लगता है उस टाइम आपको बोलना चाहिए था कि कभी भी काला कपड़ा पहन के कोई शुभ काम नहीं कर किया जाता है। आपने यूजुअली देखा भी होगा, कोई भी फेस्टिवल भी होता है तो लोग कहते हैं काला रंग का कपड़ा नहीं पहनना चाहिए। तो अगर गलती कोई कर रही है Manisha तो उसको आपको बोलना चाहिए, ठीक है। अब मुझे आज बड़ा दुख हुआ क्योंकि देखिए जितने मैंने इनकी वीडियोस देखी हैं, इनकी भी एज है ना हो रही है, इनके हस्बैंड की भी तबीयत खराब नहीं थी, जो मैंने आज सचिन Manisha की वीडियो में देखा था रात को तबीयत मतलब हाँफ रहे थे, पसीना आ गया था, जो सचिन अपने पापा से सुबह पूछ रहे थे, राइट। ठीक है, आप लोग डेली व्लॉगिंग करते हो, लेकिन यहाँ पे ना व्यूअर्स और मेरे पास रिएक्शन चैनल है, इससे मेरे को लगा कि मेरे को इस चीज़ पे आवाज़ ज़रूर उठानी चाहिए। आप अकेले कर रहे हो सफाई, ठीक है, आप सबकी हेल्प लेके कर रहे हो, मतलब किसी को पंखा साफ करवा रहे हो, लेकिन बड़ा दुख हुआ जब मैंने देखा कि आप मतलब आ, कुछ लोगों ने ये भी लिखा कि ये लोग अपने घर ही नहीं मानती हैं बहुएं। आंटी जी को, आंटी जी जब दुबई से भी आई थी तब भी कुछ चीज़ें उन्होंने दिखाई थी किचन में इतनी गंदगी है ना रंजना के टाइम पे, कि सिस्टमेटिक तरीके से डब्बे नहीं रखे हैं, ये सब बहुत चीज़ें हैं। लेकिन अब आप Manisha को क्यों नहीं कह रहे हो, अब आप क्यों नहीं बोल रहे हो Manisha को कि ये काम नहीं करती है? Manisha के लिए आप कुछ नहीं बोलते हो, लेकिन जब बात रंजना पे आती है आप भर भर के उसको बोलते हो। तो यहाँ पे मुझे लगता है कि आपको थोड़ा सा जो चीज़ सही है उसको बोलिए। आपके लिए दोनों बहुएं बराबर हैं, इस टाइम रंजना नहीं है, ठीक है। और वहाँ पे मैंने princerasjndmomsa का भी वीडियो देखा जहाँ पे वो लोग दिवाली पे जाने वाले हैं, सबके लिए क्या गिफ्ट्स लेकर आने वाले हैं। उन्होंने कुछ वीडियोस बनाए जहाँ पे प्रिंस की भी तबीयत खराब है, उसने ये सब चीज़ें बोली। अब देखिए बीच में जो प्रिंस की सिस्टर है, जो पूजा है, उनका भी वीडियो आया था जहाँ पे उन्होंने भी अपने रिश्ते ख़त्म करने वाली बात और बहुत सारी चीज़ें ऐसे बोली थी, राइट। तो मैंने बोला है कि इनकी फैमिली में इतने सारे व्लॉगर्स हैं, खुद ही आपस में इतनी कंट्रोवर्सीज इन लोगों की हो जाती है, ठीक है। फिर रिएक्शन वाले हैं, रिएक्शन वाले अगर देखेंगे तो वो तो बोलेंगे, ऐसा तो नहीं है कि वो चुप रहेंगे। अब मैं यहाँ पे मेरे को बड़ा दुख हुआ, मैंने जितना देखा है इनको, ये बहुत एक्टिव हैं, अच्छी वीडियोस बनाती हैं। Apsara_Mom इनका नाम है, चैनल का नाम है। और जहाँ पे देखिए आंटी मुझे गलत लगेंगी मैं उनको गलत बोलूंगी, ठीक है। कुछ वीडियोस देखे जहाँ पे आपने टाइटल्स भी देखे होंगे, दुख हुआ कि क्योंकि आप देखिए ये जैसे ये हो गई भम्मो, भम्मो की दुनिया जो लखन की मदर है, ठीक है, एक एक नया तरह का ऑडियंस इनसे कनेक्ट हो रहा है, ठीक है।
एक जो कहते हैं ना एजेड लेडीज़ हैं, हालाँकि दोनों बहुत एक्टिव हैं, अपने पार्ट पे अच्छा काम भी करते हुए दिखती हैं, ठीक है। और कभी कभी <laughs> जो छोटी बहू है उसको ये कुछ टॉन्ट वगैरह मारते हुए भी दिखती हैं, तो उस चीज़ पे मैंने हमेशा से आवाज़ उठाई, ऐसा आप मत करिए। अब मैंने इनकी रिसेंटली कुछ वीडियोस देखे, हो सकता है आपने भी इन चीज़ों को नोटिस किया हो, ठीक है, जिसमें इतनी मेहनत करने के बाद भी मेरे घर की सफाई नहीं हुई पूरी। अब इस घर की छोटे से बड़े काम मुझे और सचिन के पापा को करना है, ठीक है। और पिताजी ने हम चारों बहनों को संघर्ष करना सिखाया, बिना माँ माँ के बेटी है मेहनत। तो आंटी जी मेहनत बहुत करती हैं, चाहे देखिए व्लॉग बनाना इस एज में आसान नहीं होता है, बहुत सारी चीज़ें इनको नहीं पता है, फिर भी ये बनाती हैं, थंबनेल वगैरह बनाती हैं, आसान नहीं होता है, राइट। और घर में सब लोग रहते हैं तो सबका ही अपनी जगह पे मुझे लगता है कि एक पार्ट होना चाहिए क्लीनिंग को लेके, ठीक है। आप इतने से इतने टाइम अपने यूट्यूब चैनल्स पे, अपने यूट्यूब वीडियोस पे फोकस करो, बाकी यस, क्योंकि घर में सभी लोग रहते हैं तो ऐसा बहू Manisha को भी इनकी हेल्प करानी चाहिए। मैंने कुछ कमेंट्स पढ़े थे, ठीक है, जहाँ पे बहुत ज़्यादा लोगों ने लिखा है, एक ने तो ये लिखा है कि जितने भी यूट्यूबर्स हैं सबसे कामचोर आपकी दोनों बहुएं हैं, बाप रे बाप, हम लोग की सास होती तो बता देती ऐसी बहू को, इन दोनों को खुद दिमाग नहीं क्या कि दिवाली भी है, साफ सफाई करनी है, और अगर आंटी जी बोलेंगी तो खराब हो जाएंगी, कौन सास होगी जो नहीं बोलेगी। <clears throat> आपकी बड़ी बहू में एक पैसे का कोई जिम्मेदारी नहीं है, सिर्फ अपने पति के लिए एक भुजिया और रोटी बस। छोटी बहू को उंगली उठाते हैं सब, बात से ही वो क्या ही सीखेगी। इनके घर की बहू तो बस घूमने में बीमार नहीं पड़ती और घर के काम करने में बीमार पड़ जाती है। Manisha चाय भी नहीं बना सकती, आपके साथ Manisha ने भी सफाई कराना चाहिए, वो तो पार्लर में घूम रही है। आंटी जी आप बहुत मेहनत करती हैं, आपकी बहू Manisha कामचोर है। ये क्या नियम है कि बहू बस अपना रूम करती है, ऐसा हम लोगों के तो बवाल हो जाए ससुराल में। अंकल जी बीमार हैं तब भी काम कर रहे हैं, साफ सफाई झाड़ रहे हैं, शत शत नमन, इतना उम्र में भी घर की सफाई कर रहे हैं। ये चीज़ मुझे भी अच्छी नहीं लगी। अंकल जी की तबीयत ठीक नहीं है, आंटी कर रही हैं सफाई, तो वहाँ पे जो इनके साथ जो इस टाइम इनकी बड़ी बहू है, क्या उसका फर्ज नहीं बनता? ठीक है, उसकी कमियों को भी आप हाईलाइट नहीं करते हो, लेकिन अगर वो गलत कर रही है, सफाई में हेल्प नहीं करा रही है, तो भी आप कभी उसको नहीं कहते हो। लेकिन वहीं पे अगर रंजना, रंजना की छोटी से छोटी बात को भी आप पकड़ के पूरा व्लॉग बना देते हो, यहाँ पे मैं आप लोग आपको आंटी गलत कहूंगी। आप इक्वालिटी रखिए अपनी दोनों बहुओं में, ठीक है। और मैं आपसे सही में मैंने आपकी कुछ चीज़ें नोटिस करी हैं कि चाहे वो अपने, अपने आप को जिस तरीके से आप मेंटेन करके रहते हो, जिस तरह से अपने आप को प्रेजेंटेबल बनाते हो, रोज़ व्लॉग करना, फिर थंबनेल डालना आसान नहीं होता है। घर की भी बहुत सारी चीज़ें लेके चलना, देखिए जो बड़े लोग होते हैं ना, कहते हैं ना कि घर में बड़ों का जब तक साया नहीं होता है, बड़े डिसिप्लिन जो होता है सबसे ज़्यादा वो घर के बड़े ही रखते हैं। घर में रोज़ सफाई होना, सुबह जल्दी उठना, सब प्रॉपर, कहते हैं ना एक टाइम पे सारा काम हो जाना, तो ये है। बाकी बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी मुझे लग रहा है कि इन वीडियोस में जो इनकी बहुओं के लिए बोले जा रहे हैं कमेंट्स कि ऐसी बहुएँ क्यों? आंटी बुरा मत मानिएगा, आपकी बहुएँ इस घर को अपना नहीं मानती, क्या इतना गंदगी है, साफ़ नहीं रखती, अब तो अपने कुक भी रख दिया है। मेरे को लगता है इनके घर पे एक आंटी आती है, जो सब्ज़ी वगैरह काट के जाती थी, सिर्फ़ छौंकनी होती थी सब्ज़ी। अब मुझे नहीं पता कि शायद कुक भी रख दिया है तो अब मुझे क्या ही काम है। यूट्यूब के अलावा आप थोड़ी बहुत सफ़ाई, मैं बहुओं से ही कह रही हूँ, ये चीज़ मेरी दोनों से है, ऐसा नहीं कि मैं Manisha के लिए बोल रही हूँ, ठीक है। आपकी सास हैं, इस एज में व्लॉगिंग कर रही हैं, तो दोनों बहुओं को थोड़ा टाइम निकाल के यूट्यूब से काम, घर के काम में भी हेल्प करानी चाहिए। रंजना तो हेल्प भी करती थी, सबसे कामचोर तो Manisha है। Manisha को रहना ना रहना सब बराबर है, उसी को देख के आ, बीमार बीमारी गई। आज पार्लर जाना जरूरी था क्या? वो तो देखने देखी कि आज बहुत काम है इसलिए पार्लर भाग गई। रंजना होती तो काम में भी मदद करती और खाना और चाय भी बनाती और आप एक आपके टॉन्ट भी सुनती। अगर प्रिंस और रंजना काम को लेके बोलते हैं तो करते भी हैं, तो Manisha कुछ करती नहीं, फिर कहेगी और दिखाएगी कैसे। आंटी आपका छोटू बहुत हेल्प किया है। वाह आंटी, Manisha को शर्म नहीं आता है क्या, कैसे सास से काम करवाती है। एक बात है आंटी, आपकी दोनों बहू घर को संभालना नहीं आता है। तो बहुत सारे लोग हैं जो साम, साम, साफ साफ लिख रहे हैं कि Manisha कामचोर है, हमको नहीं लगता था, हे भगवान इतना गंदा घर। दोनों बहू की कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, दोनों ही ग्रेट कामचोर हैं। तो ये है इनके वीडियो में काफी कमेंट्स आ रहे हैं इनकी बहुओं के लिए। बाकी यस, मुझे लगता है कि बहुओं को खुद समझ होनी चाहिए, बड़ी हैं कि यस हमारी इस एज में सासू माँ लगी है, वो सोच रही है घर की सफाई होनी चाहिए, दिवाली आ रही है, छठ भी आ रहा है, आप सोचिए छठ पूजा है ना। और काफ़ी लोग इनको हमेशा से निक्कू सुमित और वहाँ कामिनी का एग्जाम्पल देते हैं। तो मैं आपको कहना चाहती हूँ कि वहाँ पे उनकी फुल टाइम मेड मेड भी कहूँगी और कैमरा पर्सन जो रवीना है वो भी है। बाकी बर्तन और उन सब चीज़ों के लिए खाना ये लोग खुद ही बनाती हैं, राइट। तो ये था मेरा आज का वीडियो। आप लोगों का क्या कहना है इस बार मामले में? और यहाँ पे बिल्कुल ज़रूरत है दोनों बहुओं को कि भाई थोड़ा सोचो, तुम्हारी सासू माँ, उनकी एज देखो, ठीक है। और क्योंकि आप इन्फ्लुएंसर हो, काफ़ी लेडीज़ यहाँ पे देख रही हैं और सबका यही कहना है कि इस तरह से तो ये तो गलत है, ठीक है। अगर वो जो Apsara_Mom है, जो इनकी सासू माँ है, वो कुछ कह नहीं रही तो वो खुद थोड़ी बहुत शर्म होनी चाहिए। और Apsara_Mom के लिए दोनों ही बहुएँ इक्वल होनी चाहिए। हमेशा से मैंने ये कहा है कि अगर आप रंजना को बोलते थे, रंजना को अगर आप समझाते थे, तो आप क्यों Manisha से एक्सपेक्ट नहीं कर रहे हो, Manisha को क्यों नहीं बोल रहे हो, राइट। आ, तो ये है मेरा वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा एंड येस कमेंट ज़रूर करिएगा आपको क्या लगा। इतनी गंदगी जो घर में दिख रही है ना, ठीक है काफ़ी लोग रहते हैं तो गंदगी होती है, लेकिन यार सभी कहते हैं ना एक जने की सफाई का सोचने से साफ नहीं रह सकता है जब तक सब लोग मिलके घर की सफाई के बारे में ना सोचे। चलिए चलिए see you soon and I hope aunty ji को भी मेरी बात समझ आई होगी। बस एक किसी को हर्ट करने का इरादा मेरा कभी नहीं होता है, मैं हमेशा से अपना पॉइंट ऑफ व्यू एक अच्छे शब्दों का प्रयोग करते हुए बोलती हूँ, राइट। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, bye bye.